नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं ACC Emerging Cup के मैच नंबर 10 के बारे में, और मैच है श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में। मतलब एक अच्छा मैच आपको देखने मिलने वाला है जिसमें टक्कर होगी, वन साइडेड मैच नहीं होगा। तो अब जब वन साइडेड मैच नहीं है तो किस तरह का कॉम्बिनेशन आपके लिए बेस्ट होगा स्मॉल लीग के लिए, उसके बारे में बात करेंगे। कौन कौन से प्लेयर्स बेहतर हैं, कुछ ऐसे कंफर्म प्लेयर हैं जो आपको रखना ही रखना है, उसके बारे में भी आपको क्लियर कर दूंगा, जिससे आप लोग आसानी से एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर पाएंगे। चलिए सबसे पहले दोस्तों, जिन लोगों ने Telegram पर हमें ज्वाइन नहीं किया है, Telegram पर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो फाइनल अपडेट आएगा, जो कबड्डी की टीम आएगी, जो दूसरे मैचेस के अपडेट्स आएंगे, वो भी आपको Telegram पर ही मिलते हैं। तो अगर Telegram पे नहीं हो तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दोनों जगह आपको लिंक दिया है, क्लिक करिए और हमारे साथ में Telegram पर जुड़ जाइएगा। वहीं आपको Instagram का लिंक भी मिल जाएगा, तो Instagram पर भी आप लोग हमसे जुड़कर कोई भी अगर सवाल है दिमाग में, कुछ परेशानी है, कुछ टेंशन है, कुछ लग रहा है कि यार पूछ लिया जाए, तो वो पूछ सकते हो। अब चलिए शुरुआत करते हैं। लाइक के साथ में वीडियो का आगाज करिएगा, सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ मिलने वाली है। अब अगर वेन्यू की बात करें तो दोस्तों वेन्यू के बारे में हमने आज सुबह वाली वीडियो में भी बात की थी। वही ग्राउंड है AI emirate cricket ground, जिस पर कि पहला मैच हो जाने के बाद में दूसरा मैच खेला जाएगा। इस मैदान के ऊपर जो टोटल आठ मैचेस खेले गए, जिनमें से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने, चार बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। और इस मैदान पर जो स्कोर की अगर आप बात कर रहे हैं तो अच्छा खासा, मतलब ठीक ठाक बैटिंग विकेट है और स्पिनर्स को ठीक ठाक मदद मिली है और बल्लेबाजों ने कमाल किया है। अगर आप पिछले ही मैच की बात करोगे, इंडिया ने महज 10 ओवर में 111 रन बना लिए थे, जिसमें स्पिनर्स को दो विकेट मिले, यहाँ फास्ट बॉलर्स को एक विकेट मिला था। उसके पहले Pakistan ने यहाँ पे एक बनाया था, हालांकि सामने वाली टीम उतनी बेहतर नहीं थी। फिर बांग्लादेश ने एक बनाया था अफगानिस्तान के सामने, जिसे अफगानिस्तान ने भी चेस कर लिया था। और एक अच्छे बैटिंग विकेट का आ, सही अगर बैटिंग विकेट आप देखना चाहते हो तो उसका आप अंदाजा ऐसे लगा सकते हो कि एक प्लेयर आपको नब्बे पंचानवे इतना बड़ा स्कोर करके दे रहा है जो लगभग सौ के करीब है, क्योंकि अच्छा बैटिंग विकेट है तभी बल्लेबाज सौ के करीब जा सकता है, नहीं तो वही तीस चालीस पैंतालीस पचास का स्कोर आपको देखने मिलता है। और इसके पहले भी आप देखेंगे यहाँ पे यशोदा लंका ने छप्पन का स्कोर बनाया था। तो कुल मिलाकर एक अच्छा बैटिंग विकेट है। अब अगर पावर प्ले की बात की जाए तो जो मैंने आपको पहले भी बताया था, स्टार्टिंग के जो दो से तीन ओवर है वही थोड़े से क्रूशियल है, वही थोड़े से खतरनाक हो सकते हैं। उसके बाद में पिच अच्छी है, तो अगर विकेट आएगा तो नई गेंद की स्टार्टिंग में आ जाएगा, फिर तो बल्लेबाज अगर गलती करेगा तो ही आपको विकेट देखने मिलने वाला है। जैसा कि पावर प्ले में आपने यहाँ पांच विकेट देखे थे, हालांकि इंडिया के सामने थे, लेकिन इंडिया ने कितना बनाया, चौहत्तर। यहाँ पे दो विकेट आए पावर प्ले में, यहाँ पे सिर्फ एक विकेट आया था और यहाँ पर भी सिर्फ एक ही विकेट हमने देखा था। तो कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ जो Pakistan के सामने विकेट आया था, हारिस रऊफ सॉरी हारिस रऊफ मोहम्मद हारिस स्विंग बॉल पर बोल्ड हो गए थे, जस्ट अगली गेंद पे एक और विकेट चला गया था, लगातार दो विकेट चले गए, नहीं तो यहाँ पर भी चांसेस नहीं थे जाने के। यहाँ पर सिर्फ एक विकेट आपने देखा, यहाँ पर भी सिर्फ एक विकेट देखा था, जबकि अफगानिस्तान एक अच्छी टीम है, क्योंकि स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत स्विंग, उसके बाद बल्लेबाजों को मदद तो है, तो ये चीज़ का थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और कमज़ोर टीम आई है तब ज़रूर तीन तीन चार चार विकेट हमने देखे हैं, जैसे कि अब ओमान और Pakistan तो बराबर की टीम थी, इसलिए यहाँ पर एक ही विकेट आया, कमज़ोर टीम के दो विकेट चले गए थे। बाकी हांगकांग और यूएई में आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्लेइंग 11 के बारे में कि भैया प्लेइंग 11 क्या होगी, कौन सा प्लेयर टीम में रखना है, कौन सा बेहतर है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि परवेज हुसैन इमोन, तोहिद हृदय और शमीम हुसैन पटवारी, ये तीन प्लेयर ऐसे हैं जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेल चुके हैं और अच्छा खासे लेवल पर खेल चुके हैं। तो ये प्लेयर हैं जो मेन प्लेयर हैं इंटरनेशनल के, यहाँ पर आपको नजर आते हैं। अब हम बात कर लेते हैं, नई गेंद के साथ में गेंदबाजी कर रहे हैं रिपोन मोंडल, और इन्होंने दोनों मैचेस में विकेट निकाले हैं। इसके अलावा रकीबुल हसन एक ओवर, अबू हैदर दूसरा ओवर लेकर आए थे, इसके बाद महफुर रहमान ये चौथा ओवर लेकर आए थे, और ये डेथ ओवर में भी गेंदबाजी कर रहे हैं दोनों गेंदबाज, एक अबू हैदर और एक महफुर रहमान। अब बात कर लेते हैं जरा वेन्यू रिकॉर्ड के बारे में। इस मैदान पर ये टीम दो मैचेस खेल चुकी है, जिसमें एक परवेज हुसैन इमोन ने 50 बनाया था। अब आप सोच रहे होंगे कि परवेज हुसैन इमोन ने कब इंटरनेशनल खेला, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी हाल फिलहाल में जरा वेन्यू रिकॉर्ड देख लें। तोहिद हृदय दो में इकहत्तर, अकबर अली दो में उनचास और शमीम हुसैन पटवारी दो में सत्तावन। इसके अलावा रिपोन मोंडल ने दो मैच खेलकर छह विकेट निकाले, हालांकि इन्होंने नई गेंद से विकेट निकाले, ध्यान रखिएगा। अब सबसे पहला नाम है परवेज परवेज हुसैन इमोन का, जिन्होंने दोनों मैचेस में स्कोर किया। अभी रिसेंटली बांग्लादेश जब इंडिया आई थी तो आपने देखा होगा, आ, पहला मैच ओपन कर रहे थे, पहली गेंद पे चौका लगाया था, दूसरी गेंद पर बोल्ड हो गए थे। ये वही परवेज हुसैन इमोन है जिन्हें अर्शदीप सिंह ने बोल्ड मारा था। तो आपको अगर याद नहीं आया तो थोड़ा सा दो तीन ज़्यादा दिन नहीं हुए, अभी मैच उठाकर देख सकते हो। तो Parvez Hossain Emon left hand batting करते हैं। अब जब इतने अच्छे लेवल पर खेल चुके हैं, भले ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, लेकिन एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, एक अच्छा अनुभव आता है, जिसकी वजह से आप इनको स्कोर करते हुए देख सकते हो, क्योंकि बाकी खिलाड़ी तो नए हैं। अब यहाँ पे दो पचास और एक सौ कर चुके हैं ये खिलाड़ी। ऑफ स्पिन इनको थोड़ा परेशान करती है। सामने वाली टीम के पास में अरचिगे और रमेश मेंडिस मौजूद हैं। नंबर दो पे आपको मिलते हैं जिशान आलम, जिन्होंने दो मैचेस में पंद्रह रनों का स्कोर किया है। हाल फिलहाल की स्थिति में मैं एक ही ओपनर को लेकर चल रहा हूं, अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हैं। नंबर तीन सैफ हसन। सैफ हसन ने 20 पारियों में स्कोर किया है तीन का और 21 का बैटिंग एवरेज है। थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं लेकिन अभी गेंदबाजी कराई नहीं गई है। और ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी इनको बल्लेबाजी में थोड़ी दिक्कत देती है, पहले बैटिंग करते हुए ठीक खेल लेते हैं। और यहाँ पे विमुक्ति एक गेंदबाज हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी कर लेते हैं। नंबर चार पे आपको मिलता है तौहीद हृदय। तौहीद हृदय को तो आपने बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय मैचेस में खेलते हुए देखा होगा, आपने बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेलते हुए भी देखा होगा, आपने पीएसएल खेलते हुए भी देखा होगा। अच्छा प्लेयर है, अच्छे लेवल पे बैटिंग करना जानता है और बड़ा स्कोर बनाना जानता है। कैप्टनसी की बहुत अच्छी चॉइस है क्योंकि इन इस प्लेयर से मैं 60 से लेकर 80 तक के स्कोर की उम्मीद कर सकता हूं, पहली चीज। दूसरी चीज यह है कि अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो, क्योंकि कैप्टनसी की एक और अच्छी चॉइस है, तो वाइस कैप्टन तो कम से कम बना ही सकते हो। पिछले मैच में भी 40 बनाया था, 35 का बैटिंग एवरेज है, आप खुद से देख लीजिए। 36 टी ट्वेंटी मैचेस हैं जो कि ऑफिशियली जिनके रिकॉर्ड लिखे हुए हैं, बाकी जो नॉर्मली क्रिकेट खेलते हो उसमें एक अलग इनका बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है। आठ पचास और एक बार 100 से ऊपर का स्कोर कर चुका है, ये खिलाड़ी बिल्कुल कंफर्म है। दूसरा प्लेयर जो बिल्कुल कंफर्म हो गया। अब तीसरा है अकबर अली, जिन्होंने पहले मैच में 46 बनाया था, जिसके बाद काफी सारे लोगों ने इन्हें टीम में शामिल किया, लेकिन इन्होंने पिछले मैच में फ्लॉप हुए। हमारी टीम में थे परवेज हुसैन इमोन, जिन्होंने वन साइडेड हमें विन करा दिया था। चूंकि ये विकेट कीपिंग करते हैं तो इसका बेनिफिट इनको मिल सकता है। ऑफ स्पिन की गेंदबाजी इनको थोड़ी दिक्कत देती है, जिसके सामने इनका बैटिंग एवरेज 16 है। एक बार फिर से आपको रमेश मेंडिस और सहन आराचिगे की गेंदबाजी इनको दिखेगी सामने परेशान करते हुए। इसके बाद शमीम हुसैन पटवारी तीसरा ऐसा प्लेयर जो कि अंतर्राष्ट्रीय खेल चुका है और अच्छा प्लेयर है, मतलब बांग्लादेश के हिसाब से अच्छा प्लेयर है, ठीक ठाक बैटिंग कर लेता है, थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेता है। इस खिलाड़ी को भी ऑलमोस्ट आपको टीम में रखना है, खास तौर से अगर ये टीम पहले बैटिंग कर रही है तो। और पहले बैटिंग करते हुए इनका 22 का एवरेज है, सेकंड बैटिंग करते हुए 33 का एवरेज है। इसके बाद है महफूजुर रहमान। दोस्तों एक पारी 8 रन और एक विकेट इनके खाते में आया था। एक तरह से देखा जाए तो ये करते हैं ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी, बिल्कुल आप शाकिब अल हसन मान लीजिए, बिल्कुल उसी को कॉपी करने की कोशिश करते हैं और काफ़ी हद तक अच्छी गेंदबाजी भी की थी लास्ट मैच के अंदर। इसके बाद अगला नाम है अबू हैदर का, जिन्होंने 16 पारी में 18 विकेट निकाले हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम है, डेथ ओवर में गेंदबाजी की है, इस पर थोड़ा सा नजर रख सकते हो आप। इसके बाद रकीबुल हसन, ये ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है जिसके पास में 20 पारी में 15 ही विकेट शामिल है। नंबर 10 पे आपको मिलते हैं रिपोन मोंडल। दोनों मैचेस में अच्छी गेंदबाजी की, स्विंग इनके पास में मौजूद है जिसकी वजह से इनको नई गेंद से विकेट मिला है। इनके पास में है 8 पारियों में 11 विकेट, नई गेंद के साथ में इन्होंने सॉरी पहले गेंदबाजी करते हुए 7 विकेट निकाले हैं। दोनों मैचेस में नई गेंद से इनके पास विकेट आया भी था। और अंत में नाम है अल इस्लाम का, जिन्होंने टोटल 3 विकेट निकाले हैं और 16 पारियों में 19 विकेट इनके खाते में दर्ज है। पहले गेंदबाजी करते हुए 6 विकेट है, सेकंड करते हुए 13 विकेट ये निकाल चुके हैं। अब बात करेंगे श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका के पास भी कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो खेल चुके हैं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे या फिर बढ़िया क्रिकेट खेल चुके हैं, जैसे नुवानिंदु फर्नांडो है, इसके बाद सहन आराचिगे है, इनको आप खेलते हुए देख सकते हो। विक्रम सिंघे को आपने खेलते हुए देखा होगा। फिर इसके बाद रमेश मेंडिस अच्छे लेवल पे क्रिकेट खेल चुके हैं। तो ये वो प्लेयर हैं जो कुछ अच्छा क्रिकेट खेल चुके हैं पहले भी। अब इसके बाद यहाँ से नई गेंद के साथ में निमेश विमुक्ति को गेंदबाजी करते हुए आपने देखा होगा। शहन आराची के दूसरा और चौथा ओवर डाला था, निपुण ने डाला पांचवा और ईशान मलिंगा ने छठवां ओवर लेकर आए थे और यही आपको डेथ ओवर में भी नजर आए थे दुशान हेमंता के साथ में। अब यहाँ पे वेन्यू रिकॉर्ड की अगर बात करें तो एक मैच में यशोदा लंका ने 50 बना दिया, एक मैच में नोवानेंदु फर्नांडो ने 50 बनाया था और इन्होंने तो अच्छी बैटिंग की थी। इसके अलावा बाकी जो प्लेयर्स ने स्कोर किया ऐसा कुछ खास रहा नहीं। गेंदबाजी में एक दुशन हेमंता और एक निपुण रनसिक, इन दोनों ने काफ़ी हद तक बेहतर गेंदबाजी करके अपनी टीम को दी है। अब सबसे पहला जो नाम है वो है यशोदा लंका का। आपके पास में जो दोनों ओपनर्स है ना, वो दोनों ओपनर्स कह सकते हो कि हाँ एवरेज है। यशोदा लंका, लहरू उडारा दोनों एवरेज प्लेयर हैं। अब ये डिपेंड करेगा उनके दिन के ऊपर कि दोनों में से किसका दिन ज़्यादा बेहतर है। इनका बैटिंग एवरेज है 23 का, पिछले मैच में 50 बना दिया। फिर इसके बाद में लहरू उडारा है जिन्होंने अभी तक कुछ खास किया नहीं और बैटिंग एवरेज इनका 15 है। अब आप लहरू उडारा की तरफ अगर देखेंगे तो ये विकेट कीपिंग भी करते हैं। अगर गलती से भी एक या दो कैच पकड़ लिए, 15 रन बना दिए तो ये यशोदा लंका के बराबर ही परफॉर्मेंस आपको देंगे। तो डिपेंड करेगा इनके दिन के ऊपर दोनों का परफॉर्मेंस। या तो आप इनको छोड़ के अगर आपके पास कोई ज़्यादा ही अच्छा प्लेयर है तो वहाँ चले जाओ, नहीं तो इन दोनों में से एक रखना आपकी आपके ऊपर डिपेंड करेगा। लेफ्ट आर्म मीडियम इनको परेशान करता है। अब आते हैं नंबर 3 पे नोवानेंदु फर्नांडो। ये प्लेयर कंफर्म है, इनको मत छोड़ना। 23 का बैटिंग एवरेज है, 4.50 कर चुका है, बहुत कमाल के शॉट्स खेले थे पहले मैच के अंदर भी, चाहो तो वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। Left arm medium, leg spin और चाइना मैन ने जरूर थोड़ी दिक्कतें दी हैं, नहीं तो प्लेयर तो बहुत अच्छा है। नंबर 4 में मिलते हैं पवन रत्ना नायके। अभी हमारे पास और भी बेहतर प्लेयर मौजूद है, इसीलिए यहाँ रिस्क नहीं ले रहा हूँ जब तक एक अच्छी पारी नहीं खेल देते हैं। इसलिए पवन रत्ना नायके मेरी स्मॉल लीग की टीम में नहीं है। फिर इसके बाद आपको नाम मिलता है सहन आराचिगे का, जिनके पास में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों का परफॉर्मेंस आपको नजर आएगा। 14 पारी में 12 तो विकेट शामिल है, प्लस इनके पास में 16 का बैटिंग एवरेज है। ज़्यादातर लोगों के कैप्टन हैं स्मॉल लीग में, और सही बताऊँ, सही मायने में अगर बात की जाए तो आपके पास ऑप्शंस है नहीं कैप्टनसी के लिए बढ़िया। तो ज़्यादातर लोग जो ट्राई कर रहे हैं ना, या तो उसे ट्राई कर लो या फिर इतना बड़ा रिस्क ले लो कि या तो वन साइडेड हो जाए या फिर दोनों तरफ से वन साइडेड हो, जीत में भी वन साइडेड, हार में भी वन साइडेड, क्योंकि कोई बेहतर ऑप्शन नहीं है। ये भी कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, पर चूंकि इसके अलावा भी कोई इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है कि जिस पर रिस्क लिया ही जा सके, इसीलिए अभी के लिए यही मेरे कैप्टन की दौड़ में है। इसके बाद है विक्रम सिंह, 19 पारी में 26 का बैटिंग एवरेज इनके पास है, एक 50 ये कर चुके हैं। फिर अगला जो नाम आता है वो है रमेश मेंडिस का। ये बैटिंग प्लस बॉलिंग ये भी कर लेते हैं, हालांकि बैटिंग डाउन थोड़ा सा नीचे है, अगर ये थोड़ा सा ऊपर खेलते तो फिर हम ज़रूर इन पे फोकस कर सकते थे।
इसके बाद अगला नाम है दुशन हेमंता, ये कंफर्म प्लेयर है गेंदबाजी के लिए, अच्छी गेंदबाजी की थी, रिकॉर्ड भी दिख रहा है, 16 में 26 विकेट इनके खाते में शामिल है। इसके बाद है निमेश विमुक्ति, 10 पारी 12 विकेट इनके पास, और निपुण रनसिक ने 26 इनिंग में 22 विकेट निकाले हैं, जिसमें पिछले ही मैच के 3 विकेट भी शामिल हैं। और अंतिम नाम है ईशान मलिंगा का, 3 पारी 2 विकेट ये निकाल चुके हैं। डेथ ओवर में जाकर इनको इनके 2 विकेट देखने मिले थे। तो अगर आप डेथ ओवर के लिए लेना चाहते हो तो मतलब पहली गेंदबाजी में ये ट्राई कर सकते हो। चलिए अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें। वैसे तो मैंने आपको अभी कहा ही था पीछे कि ज़्यादा कुछ चॉइसेस है नहीं है, वही कॉमन चॉइसेस जो अंतर्राष्ट्रीय खेल चुके हैं उन्हीं को ट्राई कर रहे हैं। जैसे तोहिद हृदय, सहन आराची के, शमीम हुसैन पटवारी, ये सब अंतर्राष्ट्रीय खेल चुके हैं। इसके बाद परवेज हुसैन इमोन, नुवानेंदु फर्नांडो और दुशन हेमंता, इसने एक मैच में 6 विकेट निकाले थे। तो लोग ट्राई कर रहे हैं, गेंदबाजी अच्छी कर रहे हैं, डेथ ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं, इसीलिए इनको यहाँ रखा है। दोस्तों लॉजिकल है, कुछ भी देखो हमें तुक्का लगाने की जरूरत नहीं, और कुछ भी मतलब ऐसा नहीं कि मैं आपको कंफ्यूज करूं या आपको दाएं बाएं लेकर जाऊं, ठीक है। अब यहाँ से सबसे पहले दोस्तों यार, जिन जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया ना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बता देना कि वीडियो कैसा है, जिससे आने वाली वीडियोस में हम और भी सुधार कर सकें। अब टीम कॉम्बिनेशन क्या है, विकेट कीपिंग की वजह से उडारा को रख लिया, 10 रन बना दे, 15 रन बना दे, एक विकेट पकड़ ले, ठीक है। इनकी बैटिंग अच्छी है, नुवानेंदु फर्नांडो की बैटिंग अच्छी है, इसकी बैटिंग अच्छी है। Shamim Hossain Patwari batting plus bowling दोनों कर रहे हैं। रेब्बी ने अच्छी गेंदबाजी की थी पहले मैच के अंदर, Ramesh Mendis batting plus bowling, Arachchige batting plus bowling, इन्होंने एक मैच में 6 विकेट निकाल दिए। रनसिक का परफॉर्मेंस एवरेज था और रिपुल मोंडे अच्छा गेंदबाज है, बेटर गेंदबाज है। अब किस किस पर हमने रिस्क लिया है, मतलब कौन कौन से ऐसे प्लेयर है जिनको चेंज किया जा सकता है, तो यहां पे देखें, एक है उडारा जिनको चेंज कर सकते हो, इसके बाद आप चेंज कर सकते हो रेबी को, और इसके बाद रंसिका को चेंज कर सकते हो। ये तीन ऐसे प्लेयर है जिनको आप रोटेट कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में। बाकी जो प्लेयर्स हैं ये बहुत हद तक आपको सिमिलर देखने मिल जाएंगे, ग्रैंड लीग के अंदर भी ये आ सकते हैं। तो उम्मीद तो यही है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर बेहतर लगा है लाइक शेयर कमेंट कर ही दीजिएगा, और ध्यान रखिएगा this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।